निर्धन ब्राह्मण। एक ब्राह्मण था जिसकी पत्नी और चार बच्चे थे। वह बहुत गरीब था। दुनिया में कोई संसाधन न होने के कारण वह मुख्य रूप से अमीरों के उपकारों पर निर्भर रहता था। जब विवाह का जश्न मनाया जाता था या अंतिम संस्कार समारोह आयोजित किए जाते थे तो उन्हें काफी लाभ होता था, लेकिन चूंकि उनके पैरिशियन हर दिन शादी नहीं करते थे, न ही वे हर दिन मरते थे, इसलिए उन्हें दो वक्त की गुजारा करना मुश्किल हो गया। उसकी पत्नी अक्सर उसे पर्याप्त समर्थन देने में असमर्थता के लिए डांटती थी और उसके बच्चे अक्सर नग्न और भूखे रहते थे। लेकिन गरीब होते हुए भी वह एक अच्छा इंसान था। वह अपनी भक्ति में मेहनती था और उनके जीवन में एक भी दिन ऐसा नहीं था जब उन्होंने निर्धारित समय पर अपनी प्रार्थना न की हो। उनकी संरक्षक देवी देवी दुर्गा, शिव की पत्नी, ब्रह्मांड की रचनात्मक ऊर्जा थीं। किसी भी दिन उन्होंने तब तक पानी नहीं पिया या भोजन का स्वाद नहीं लिया जब तक कि उन्होंने लाल स्याही से कम से कम 108 बार दुर्गा का नाम नहीं लिखा, जबकि पूरे दिन वह लगातार स्खलन का उच्चारण करता रहा, हे दुर्गे, हे दुर्गे, मुझ पर दया करो। जब भी वह अपनी गरीबी और अपनी पत्नी और बच्चों का भरण पोषण करने में असमर्थता के कारण चिंतित होते तो चिल्लाकर कहते, दुर्गा, दुर्गा, दुर्गा। एक दिन वह बहुत दुखी होकर जिस गांव में वह रहता था उससे कई मील दूर एक जंगल में चला गया और अपने दुख में डूबकर फूट फूट कर रोने लगा। उन्होंने इस प्रकार प्रार्थना की, हे दुर्गा, हे मां भगवती, क्या आप मेरे दुख का अंत नहीं करेंगी? क्या मैं दुनिया में अकेला था? मुझे गरीबी के कारण दुखी नहीं होना चाहिए था, लेकिन आपने मुझे दिया पत्नी और बच्चे। हे मां, मुझे उनका भरण पोषण करने का साधन दो। ऐसा हुआ कि उस दिन और उसी स्थान पर भगवान शिव और उनकी पत्नी दुर्गा सुबह की सैर कर रहे थे। देवी दुर्गा ने दूर से ब्राह्मण को देखकर कहा, अपने दिव्य पति से कहा, हे कैलाशपति, क्या आप उस ब्रह्मा को देखते हैं? वह हमेशा अपने होठों पर मेरा नाम लेता है और प्रार्थना करता है कि मैं उसे उसकी परेशानियों से मुक्ति दिलाऊं। हे प्रभु, क्या हम उस गरीब ब्राह्मण के लिए कुछ नहीं कर सकते जो उत्पीड़ित है, क्योंकि वह अपने बढ़ते परिवार की देखभाल कर रहा है?
हमें उसे इतना देना चाहिए कि वह सहज हो सके। चूंकि गरीब आदमी और उसके परिवार के पास कभी भी खाने के लिए पर्याप्त नहीं होता है, मेरा प्रस्ताव है कि आप उसे एक हांडी दें जिससे उसे मुदकी की कभी न खत्म होने वाली आपूर्ति मिल जाए। कैलाश के स्वामी ने अपनी दिव्य पत्नी के प्रस्ताव को तुरंत स्वीकार कर लिया और अपने आदेश से मौके पर ही आवश्यक गुणवत्ता वाली एक हांडी बनाई। तब दुर्गा ने ब्राह्मण को अपने पास बुलाते हुए कहा, हे ब्राह्मण, मैंने अक्सर आपके दयनीय मामले के बारे में सोचा है। आपकी बार बार की गई प्रार्थनाओं ने आखिरकार मेरी करुणा को जगा दिया है। यहाँ आपके लिए एक हांडी है। जब आप इसे उल्टा करेंगे और हिलाएंगे तो इससे बेहतरीन मुदकी की कभी न रुकने वाली बौछार होगी, जो तब तक खत्म नहीं होगी जब तक आप हांडी को उसकी उचित स्थिति में वापस नहीं ला देते। आप, आपकी पत्नी और आपके बच्चे जितनी चाहें उतनी मुदकी खा सकते हैं और आप जितनी चाहें उतनी बेच भी सकते हैं। इतना अमूल्य खजाना पाकर ब्राह्मण अत्यधिक प्रसन्न हुआ। उसने देवी को प्रणाम किया और हांडी को हाथ में लेकर जितनी तेजी से उसके पैर उसे ले जा सकते थे उतनी तेजी से अपने घर की ओर चल दिया। लेकिन जब वह अद्भुत जहाज की प्रभावकारिता का परीक्षण करने के बारे में सोचा तो वह कई गज दूर नहीं गया था। तदनुसार उसने हांडी को उल्टा कर दिया और उसे हिलाया। जब देखो और देखो, सबसे बेहतरीन मुदकी की एक मात्रा जो उसने कभी देखी थी जमीन पर गिर गई। उसने मिठाई अपनी चादर में बांधी और चल दिया। अब दोपहर हो चुकी थी और ब्राह्मण भूखा था, परंतु वह स्नान और प्रार्थना के बिना भोजन नहीं कर सकता था। जैसे ही उसने रास्ते में एक सराय देखी और उससे कुछ ही दूरी पर एक तालाब था, उसने वहां रुकने का इरादा किया ताकि वह स्नान कर सके, प्रार्थना कर सके और फिर बहुप्रतीक्षित मुदकी खा सके। ब्राह्मण सराय वाले की दुकान पर बैठ गया, हांडी उसके पास रख दी, तंबाकू पिया, अपने शरीर पर सरसों का तेल लगाया और बगल के टैंक में स्नान करने से पहले हांडी को सराय के मालिक को सौंप दिया और उससे बार बार विशेष लेने के लिए विनती की, इसकी देखभाल करें। जब ब्राह्मण स्नान और पूजा के लिए गया तो सराय के मालिक को यह अजीब लगा कि उसे अपने मिट्टी के बर्तन की सुरक्षा के प्रति इतना सावधान रहना चाहिए। उसने सोचा, हांडी में जरूर कुछ मूल्यवान होगा, अन्यथा ब्राह्मण को इसके बारे में इतना विचार क्यों करना चाहिए। उत्सुकतावश उसने हांडी खोली और उसे आश्चर्य हुआ कि उसमें कुछ भी नहीं था। इसका क्या मतलब हो सकता है?
सराय के मालिक ने अपने मन में सोचा, ब्राह्मण को खाली हांडी की इतनी परवाह क्यों होनी चाहिए? उसने बर्तन उठाया और ध्यान से उसका निरीक्षण करने लगा और जब परीक्षण के दौरान उसने हांडी को उल्टा कर दिया तो उसमें से बेहतरीन मुदकी की एक मात्रा गिर गई और बिना किसी रुकावट के गिरती चली गई। सराय के मालिक ने सौभाग्य के इस अप्रत्याशित झटके को देखने के लिए अपनी पत्नी और बच्चों को बुलाया। चीनीयुक्त भुने हुए धान की वर्षा इतनी अधिक थी कि उनसे सराय के मालिक के सभी बर्तन और मर्तबान भर गए। उन्होंने इस बहुमूल्य हांडी को अपने लिए उपयुक्त बनाने का संकल्प लिया और तदनुसार उसके स्थान पर उसी आकार की एक और हांडी रख दी और उसे बना दिया। अब स्नान और ब्राह्मण भक्ति समाप्त होने के बाद वह गीले कपड़ों में वेदों के पवित्र ग्रंथों का पाठ करते हुए दुकान पर आया। सूखे कपड़े पहनकर उन्होंने कागज के एक टुकड़े पर लाल स्याही से 108 बार दुर्गा का नाम लिखा, जिसके बाद उन्होंने उस मुदकी पर अपना व्रत खोला जो उनकी हांडी ने उन्हें पहले ही दे दी थी। इस प्रकार तरोताजा होकर और घर की ओर अपनी यात्रा फिर से शुरू करने के लिए उसने अपनी हांडी मंगवाई जो सराय के मालिक ने उसे दे दी और कहा, वहाँ श्रीमान आपकी हांडी है, यह वही है जहां आपने इसे रखा था, किसी ने इसे नहीं छुआ है। ब्राह्मण ने बिना किसी संदेह के हांडी उठाई और अपनी यात्रा पर आगे बढ़ गया और जैसे जैसे वह आगे बढ़ा उसने अपने आप को अपने अद्वितीय सौभाग्य पर बधाई दी। कितना अच्छा है, उसने मन ही मन सोचा, क्या मेरी बेचारी पत्नी को आश्चर्य होगा। बच्चे कितने लालच से स्वर्ग की बनाई हुई मुदकी खाएंगे। मैं जल्द ही अमीर बन जाऊंगा और उन सब में से सर्वश्रेष्ठ के साथ अपना सिर ऊंचा करूंगा। इन आनंदमय आशाओं से यात्रा के कष्ट काफी हद तक कम हो गए। वह अपने घर पहुंचा और अपनी पत्नी तथा बच्चों को बुलाकर कहा, देखो मैं क्या लाया हूं। यह हांडी जो तुम देख रहे हो यह धन और संतोष का अमोघ स्रोत है। तुम देखोगे कि उसमें से उत्तम मुदकी की धारा कैसे बह निकलेगी। यह तब होता है जब मैं इसे उल्टा कर देता हूँ। ब्राह्मण की अच्छी पत्नी ने हांडी से लगातार मुदकी गिरने की बात सुनकर सोचा कि उसका पति पागल हो गया होगा और उसकी राय की पुष्टि तब हुई जब उसने पाया कि जहाज को बार बार उलटने के बावजूद उसमें से कुछ भी नहीं गिरा।
दुख से अभिभूत होकर ब्राह्मण ने निष्कर्ष निकाला कि सराय के मालिक ने उसके साथ कोई चाल खेली होगी, उसने अवश्य ही वह हांडी चुरा ली होगी जो दुर्गा ने उसे दी थी, और उसके स्थान पर एक सामान्य हांडी रख दी होगी। वह अगले दिन फिर सराय वाले के पास गया और उस पर अपनी हांडी बदलने का आरोप लगाया। सराय के मालिक को गुस्सा आ गया। उसने उस पर चोरी का आरोप लगाने की ब्राह्मण की गुस्ताखी पर आश्चर्य व्यक्त किया और उसे अपनी दुकान से निकाल दिया। तब ब्राह्मण ने खुद को देवी दुर्गा के साक्षात्कार के बारे में सोचा, जिसने उसे हांडी दी थी, और तदनुसार वह जंगल में चला गया जहां वह उससे मिला था। शिव और दुर्गा ने पुनः साक्षात्कार द्वारा ब्राह्मण का पक्ष लिया। दुर्गा ने कहा, तो तुमने वह हांडी खो दी है जो मैंने तुम्हें दी थी। यहाँ एक और है, इसे ले लो और इसका सदुपयोग करो। ब्राह्मण ने खुशी से उत्साहित होकर दिव्य जोड़े को प्रणाम किया, बर्तन उठाया और अपने रास्ते पर चला गया। वह बहुत दूर नहीं गया था जब उसने उसे उल्टा कर दिया और यह देखने के लिए उसे हिलाया कि कहीं उसमें से कोई मुदकी तो नहीं गिर जाएगी। भयावहता का भय। मिठाइयों के स्थान पर विशाल आकार और विकराल रूप वाले बीसियों राक्षस हांडी से बाहर कूद गए और चकित ब्राह्मण को पीटना शुरू कर दिया। मारपीट, घूंसे और लातें। जब राक्षस तुरंत गायब हो गए तो उसके पास हांडी को पलटने और उसे ढकने की चतुराई थी। उसने निष्कर्ष निकाला कि यह नई हांडी उसे सराय के मालिक को दंडित करने के लिए ही दी गई थी। तदनुसार वह सराय के मालिक के पास गया, उसे नई हांडी सौंपी और उससे विनती की कि वह इसे तब तक अपने पास रखे जब तक वह स्नान और प्रार्थना से वापस न आ जाए। इस दूसरे ईश्वरीय उपहार से प्रसन्न होकर सराय के मालिक ने अपनी पत्नी और बच्चों को बुलाया और कहा, यह उसी ब्राह्मण द्वारा यहाँ लाई गई एक और हांडी है जो मुदकी की हांडी लाया था। मुझे उम्मीद है कि इस बार यह मुदकी नहीं बल्कि संदेशा होगा। आओ, टोकरियां और बर्तन लेकर तैयार रहो और मैं हांडी को उल्टा कर दूंगा और उसे हिला दूंगा। यह हुआ ही नहीं था कि कई भयंकर राक्षस शुरू हो गए, जिन्होंने सराय के मालिक और उसके परिवार को पकड़ लिया और उन्हें बेरहमी से पीटा। उन्होंने दुकान में भी तोड़फोड़ शुरू कर दी और उसे पूरी तरह से नष्ट कर दिया होता अगर पीड़ितों ने ब्राह्मण से, जो इस समय तक स्नान करके लौट आया था, उन पर दया दिखाने और भयानक राक्षसों को दूर करने की प्रार्थना नहीं की होती।
ब्राह्मण ने सराय के मालिक के अनुरोध को स्वीकार कर लिया। उसने बर्तन को बंद करके राक्षसों को बर्खास्त कर दिया। उसे पहली हांडी मिल गई और दोनों हांडी लेकर वह अपने पैतृक गांव चला गया। घर पहुंचकर ब्राह्मण ने अपने घर का दरवाजा बंद कर लिया, मुदकी हांडी को उल्टा कर दिया और उसे हिलाया। नतीजा यह हुआ कि देश में कोई भी हलवाई जो बेहतरीन मुदकी बना सकता था, उसकी अविरल धारा जारी हो गई। उस आदमी, उसकी पत्नी और उनके बच्चों ने मिठाई को जी भर कर खाया। घर के सभी उपलब्ध मिट्टी के बर्तन उससे भर गए और ब्राह्मण ने अगले दिन हलवाई बनने, अपने घर में एक दुकान खोलने और मुर्की बेचने का संकल्प लिया। जिस दिन दुकान खुली, उसी दिन पूरा गांव उस अद्भुत मुदकी को खरीदने के लिए ब्राह्मण के घर आया। उन्होंने अपने जीवन में ऐसी मुदकी कभी नहीं देखी थी। वह इतनी मीठी, इतनी सफेद, इतनी बड़ी, इतनी सुस्वादु थी। गांव या देश के किसी भी कस्बे में किसी भी हलवाई ने कभी भी ऐसा कुछ नहीं बनाया था। ब्राह्मण की मुदकी की प्रतिष्ठा कुछ ही दिनों में गांव की सीमा से परे बढ़ गई और लोग इसे खरीदने के लिए दूर दूर से आने लगे। प्रतिदिन गाड़ियां भरकर मिठाइयां बेची जाने लगीं और थोड़े ही समय में ब्राह्मण बहुत अमीर हो गया। उसने ईंटों का एक बड़ा घर बनाया और जमीन के एक कुलीन व्यक्ति की तरह रहने लगा। हालांकि एक बार उसकी संपत्ति बर्बाद होने वाली थी। एक दिन उनके बच्चों ने गलती से गलत हांडी हिला दी, तभी बड़ी संख्या में राक्षस नीचे गिर गए और उन्होंने ब्राह्मण की पत्नी और बच्चों को पकड़ लिया और उन्हें बेरहमी से मार रहे थे। तभी खुशी खुशी ब्राह्मण घर में आया और हांडी को उलट दिया। भविष्य में इसी तरह की तबाही को रोकने के लिए ब्राह्मण ने राक्षस हांडी को एक निजी कमरे में बंद कर दिया, जहां तक उसके बच्चों की पहुंच नहीं थी। हालांकि शुद्ध और निर्बाध समृद्धि नश्वर लोगों का भाग्य नहीं है, और यद्यपि राक्षस हांडी को एक तरफ रख दिया गया था, फिर भी ऐसी कौन सी सुरक्षा थी कि मुदकी हांडी के साथ कोई दुर्घटना न हो। एक दिन ब्राह्मण और उसकी पत्नी की घर से अनुपस्थिति के दौरान बच्चों ने हांडी हिलाने का फैसला किया, लेकिन चूंकि उनमें से प्रत्येक इसे हिलाने का आनंद लेना चाहता था, इसलिए इसे प्राप्त करने के लिए एक सामान्य संघर्ष करना पड़ा और मेले में हांडी जमीन पर गिरकर टूट गई। यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि घर पहुंचने पर जब ब्राह्मण ने विपत्ति के बारे में सुना तो वह अवर्णनीय रूप से दुखी हो गया। बेशक बच्चों को अच्छी तरह से डांटा गया था, लेकिन बच्चों की कोई भी पिटाई जादुई हांडी की जगह नहीं ले सकती थी। कुछ दिनों के बाद वह फिर से जंगल में गया और दुर्गा की कृपा के लिए बहुत प्रार्थना की। आखिरकार शिव और दुर्गा फिर उनके सामने प्रकट हुए और सुना कि कैसे हांडी तोड़ी गई थी।
दुर्गा ने उसे निम्नलिखित चेतावनी के साथ एक और हांडी दी, ब्राह्मण, इस हांडी का ख्याल रखना, यदि तुमने इसे फिर से तोड़ दिया या खो दिया तो मैं तुम्हें दूसरी नहीं दूंगी। ब्राह्मण ने प्रणाम किया और बिना कहीं रुके अपने घर चला गया। घर पहुंचकर उसने अपने घर का दरवाजा बंद कर लिया, अपनी पत्नी को अपने पास बुलाया, हांडी को उल्टा कर दिया और उसे हिलाने लगा। वे केवल यह उम्मीद कर रहे थे कि उसमें से मुदकी गिरेगी, लेकिन मुदकी के बजाय उसमें से सुंदर संदेशा की एक बारहमासी धारा निकली। और ऐसा संदेशा बुर्रा बाजार के किसी हलवाई ने कभी इसके जैसा नहीं बनाया। यह मनुष्यों से अधिक देवताओं का भोजन था। ब्राह्मण ने तुरंत संदेशा बेचने के लिए एक दुकान खोली, जिसकी प्रसिद्धि के कारण जल्द ही देश के सभी हिस्सों से ग्राहकों की भीड़ उमड़ पड़ी। सभी त्योहारों में, सभी विवाह भोजों में, सभी अंतिम संस्कार समारोहों में, सभी पूजाओं में किसी ने भी ब्राह्मण के अलावा कोई अन्य संदेश नहीं खरीदा। हर दिन और हर घंटे स्वादिष्ट मिठाइयों से भरे विशाल आकार के कई जार देश के सभी हिस्सों में भेजे जाते थे। ब्राह्मण की संपत्ति ने गांव के जमींदार को ईर्ष्यालु बना दिया, जिसने सुना कि संदेशा बनाया नहीं गया था बल्कि हांडी से गिराया गया था। उसने चमत्कारी बर्तन पर कब्जा करने की योजना बनाई। अपने बेटे की शादी के जश्न में उन्होंने एक बड़ी दावत रखी, जिसमें सैकड़ों लोगों को आमंत्रित किया गया। इस उद्देश्य के लिए संदेशा के कई पर्वतभार की आवश्यकता होगी। जमींदार ने प्रस्ताव दिया कि ब्राह्मण को जादुई हांडी को उस घर में लाना चाहिए जिसमें दावत आयोजित की गई थी। ब्राह्मण ने पहले तो इसे वहां लेने से इनकार कर दिया, लेकिन जब जमींदार ने इसे अपने घर ले जाने पर जोर दिया तो उसने अनिच्छा से इसे वहां ले जाने के लिए सहमति दे दी। संदेशा के कई हिमालय हिल जाने के बाद हांडी पर जमींदार ने कब्जा कर लिया और ब्राह्मण को अपमानित कर घर से बाहर निकाल दिया गया। ब्राह्मण बिना क्रोध किए चुपचाप अपने घर चला गया और दानवहांडी हाथ में लेकर जमींदार के घर के दरवाजे पर वापस आ गया। उन्होंने हांडी को उल्टा करके हिलाया, जिस पर मानो अथाह गहराई से सैकड़ों राक्षस आ गए और उन्होंने ऐसा दृश्य रचा जिसका वर्णन करना असंभव है। दावत के लिए बुलाए गए सैकड़ों मेहमानों को अनायास ही मेहमानों ने पकड़ लिया और पीटा। महिलाओं को उनके बालों से जेनाना से खींच लिया गया और पुरुषों के बीच इधर-उधर घुमाया गया, जबकि बड़े और हट्टे-कट्टे जमींदार को रुई की गठरी की तरह एक कमरे से दूसरे कमरे तक घुमाया जाता था।
यदि राक्षसों को केवल कुछ मिनटों के लिए अपनी इच्छा पूरी करने की अनुमति दी गई होती तो सभी लोग मारे गए होते और घर भी जमीन पर गिरा दिया गया होता। जमींदार ब्राह्मण के चरणों में गिर पड़ा और दया की भीख मांगने लगा। उस पर दया की गई और राक्षस दूर हो गए। उसके बाद ब्राह्मण को जमींदार या किसी अन्य द्वारा परेशान नहीं किया गया और वह बहुत वर्षों तक बड़े सुख और आनंद में रहा।